नमस्कार दोस्तों, Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। उत्तराखंडएलटी 2024 की विशेष सीरीज दोस्तों हमारे द्वारा चलाई जा रही है। फर्स्ट पार्ट एकेडमिक एप्टीट्यूड की दोस्तों हम आपको प्रिपरेशन करवा रहे हैं। इसका दोस्तों आज हम एक और पार्ट लेकर आए हैं जिसका नाम है शिक्षा के अभिकरण एवं साधन, यानी कि agencies and SOURCES OF EDUCATION। आज है क्लास नंबर 21। इससे पहले दोस्तों हमने 20 क्लासेस अपलोड करी हैं, नहीं देखी तो जरूर देख लेना। 30 जून 2024 को आपका एग्जाम होगा, 2 महीने का मात्र समय है, लेकिन वैल्यूबल कंटेंट को दोस्तों जरूर पूरा देखा करें, इससे दोस्तों आपको 100% एग्जाम में हेल्प मिलेगी। One by one topic by topic दोस्तों हम ये क्लासेस अपलोड कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको ये दोस्तों हेल्प कर रही होगी और आगे भविष्य में भी करती रहेगी। तो आज की क्लास को दोस्तों शुरू करेंगे। हमेशा क्लास को पूरा देखा करें दोस्तों, तभी जाके 100% आपको बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों क्लास को शुरू करेंगे। सबसे पहले दोस्तों जानेंगे शिक्षा के अभिकरण यानी कि agencies of education के बारे में। दोस्तों हम जानते हैं कि शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है और मनुष्य जिस भी सामाजिक समूह या फिर संगठन का सदस्य होता है तो वो उसके सामाजिक प्रक्रिया में या फिर सामाजिक चेतना में दोस्तों हमेशा भाग लेता है और इस अंतःक्रिया के परिणामतः उसका व्यवहार में परिवर्तन होता है। और व्यवहार में परिवर्तन को ही दोस्तों हम क्या कहते हैं, शिक्षा बोलते हैं। तो बेसिकली शिक्षा की प्रक्रिया को अग्रसर करने वाले इन सामाजिक समूहों अथवा संगठनों को ही शिक्षा के अभिकरण कहा जाता है। यानी कि वो ऑर्गेनाइजेशन है या सोशल ग्रुप्स हैं जिनकी मदद से शिक्षा की प्रोसेस कैरी फॉरवर्ड होती है, उनको हम agencies of education के नाम से दोस्तों जानते हैं। शाब्दिक रूप से देखा जाए तो एजेंसी अंग्रेजी भाषा के शब्द एजेंट से बना है और एजेंट का अर्थ होता है कार्यकर्ता, प्रतिनिधि, ब्रोकर या फिर इंस्ट्रूमेंट। लेकिन यहां पर शिक्षा के संदर्भ में जो agencies of education का अर्थ वो सामाजिक समूह या फिर संगठन है जो मनुष्य की शिक्षा में डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली रूप से हेल्प करते हैं। अब यहां पर बी डी भाटिया हैं, इनके द्वारा दोस्तों शिक्षा के अभिकरण की डेफिनेशन दी गई है, परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। समाज ने शिक्षा के कार्यों को संपादित करने के लिए अनेक विशिष्ट संस्थाओं को स्थापित किया है और इन्हीं संस्थाओं को शिक्षा के अभिकरण कहा जाता है। Society has developed a number of specialized institutions to carry out the functions of education and these institutions are known as the agencies of education. But basically ये इनका ही मानना है कि समाज ने शिक्षा के कार्यों को संपादित करने के लिए ही जिन संस्थाओं को या फिर स्पेसिफिक इंस्टीट्यूट को स्थापित किया है, उनको शिक्षा के अभिकरण कहा है। बट ऐसा नहीं है, चाहे समाज ने शिक्षा के कार्यों को संपादित करने या फिर किसी अन्य कार्य के लिए भी जिन संस्थाओं को स्थापित किया है वो भी शिक्षा के अभिकरण हैं, चाहे वो उसका निर्माण शिक्षा के कार्यों को संपादित करने के लिए किया हो या फिर किसी अन्य उद्देश्य के लिए किया गया हो। वे शिक्षा की प्रक्रिया को डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट रूप से प्रभावित करते हैं, किसी ना किसी रूप में दोस्तों अवश्य प्रभावित करते हैं। जैसे कि हम परिवार की हमारे बात करते हैं, परिवार का निर्माण किस लिए हुआ है? ताकि हमारा सोशल लाइफ सुखी रहे, हम सुखी रहें। परंतु फिर भी दोस्तों हम अपने बच्चों की शिक्षा में सहयोग करते हैं, डायरेक्टली करें चाहे इनडायरेक्टली करें। तो इस कारण से जो शिक्षा के अभिकरण की जो ब्रॉड डेफिनेशन जो कि हमने स्टार्ट में बताई कि शिक्षा के अभिकरण से तात्पर्य उन सभी सामाजिक समूह या फिर संगठनों से होता है जो किसी भी रूप में सहयोग प्रदान करते हैं। तो इसका अर्थ यह है कि जैसे परिवार है, समुदाय है, समुदाय के अंदर जितने भी छोटे बड़े संगठन हैं, चाहे राज्य की हम बात करें, राज्य में जितने भी छोटे बड़े संगठन हैं वो सभी दोस्तों क्या है, शिक्षा के अभिकरण हैं। अब बात करेंगे कुछ डिस्क्रिपेंसीज की, यानी कि कुछ मतभेद। अब कुछ शिक्षाविद क्या करते हैं, पुस्तकालय, वाचनालय, खेल के मैदान, समाचार पत्र पत्रिकाएं, रेडियो, टेलीविजन, चलचित्र, इन सभी को शिक्षा का अभिकरण मानते हैं। लेकिन ये शिक्षा के अभिकरण नहीं है दोस्तों, ये साधन है, यानी कि SOURCES AND AGENCIES OF EDUCATION है। शिक्षा के अभिकरण तो वो सामाजिक संगठन है जिन्होंने पुस्तकालय बनाए, वाचनालय बनाए, खेल के मैदान बनाए, पत्र पत्रिकाओं का कलेवर तैयार किया, उनका प्रकाशन किया, रेडियो में प्रसारण के लिए कार्यक्रम जिन्होंने तैयार किए, टेलीविजन के लिए कार्यक्रम जो तैयार करते हैं, ठीक। तो ये दोस्तों आपके क्या है, शिक्षा के अभिकरण हैं। तो आपने इनके बीच का डिफरेंस समझना है कि शिक्षा के अभिकरण और शिक्षा के साधन। अब शिक्षा के अभिकरणों का दोस्तों वर्गीकरण किया गया है। अब इनके वर्गीकरण भी दोस्तों अलग-अलग तरीके से है। तो सबसे पहले हम मुख्य वर्गीकरणों को प्रस्तुत करेंगे जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। तीन मुख्य दोस्तों वर्गीकरण है। एक है आपका औपचारिक, दूसरा है निरौपचारिक, तीसरा है अनौपचारिक। यानी कि तीन मेन क्लासिफिकेशन क्या है, formal, non formal and informal. अब औपचारिक शिक्षा, निरौपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा के बारे में दोस्तों मैंने आपको बताया था। तो बेसिकली अगर वर्गीकरण की दृष्टि से देखा जाए तो इनकी डेफिनेशन ये होनी चाहिए कि जो अभिकरण औपचारिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं उनको औपचारिक अभिकरण बोलेंगे, जो निरौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं उन्हें निरौपचारिक अभिकरण, और जो अनौपचारिक शिक्षा के केंद्र होते हैं उन्हें अनौपचारिक अभिकरण कहा जाना चाहिए। बेसिकली इस कैटेगराइजेशन के अकॉर्डिंग यही है, बट ऐसा नहीं होता है। देखिए, कुछ अनौपचारिक अभिकरण की हम बात करते हैं, जैसे परिवार है, तो परिवार हमारे लिए औपचारिक शिक्षा की व्यवस्था भी करता है, यानी कि बच्चों को स्कूल भेजता है। भाई माँ बाप अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते क्या? औपचारिक शिक्षा की व्यवस्था भी कर रहा है और अनौपचारिक शिक्षा भी कर रहा है, ठीक। तो उस हिसाब से ये जो वर्गीकरण है इसको इस तरह से डिफाइन किया जाना भी एकदम सही नहीं है, ठीक। तो यहां पर शिक्षा के औपचारिक अभिकरण क्या होंगे, थोड़ा सा यहां पर इसको हम समझेंगे। देखिए, सबसे पहले शिक्षा के औपचारिक अभिकरण वे सामाजिक समूह अथवा संगठन है जिनका निर्माण कोई सोच समझकर शिक्षा के लिए ही करता है। अब आपने इसको समझना है कि शिक्षा के अभिकरण वे सामाजिक समूह संगठन हैं जिनका निर्माण कोई सोच समझकर शिक्षा के लिए ही करता है। जैसे कि सरकार का शिक्षा विभाग और शिक्षण संस्थाएं, विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय। तो इन अभिकरणों में जो भी जिस शिक्षा की व्यवस्था की जाती है उसके उद्देश्य, पाठ्यचर्या और शिक्षण विधियां सब कुछ निश्चित होते हैं, यानी कि सारी चीजें फिक्स होती हैं। तो शिक्षा के औपचारिक अभिकरणों में आपने समझना है कि जिनका निर्माण सामाजिक समूह या वे संगठन है जिनका निर्माण सोच समझकर शिक्षा के लिए ही किया जाता है। तो कोई भी समाज या राज्य अपने उद्देश्यों की प्राप्ति इन अभिकरणों के माध्यम से ही करती है, ठीक है। इसके बाद आता है निरौपचारिक अभिकरण। निरौपचारिक अभिकरण क्या है? वे सामाजिक समूह अथवा संगठन हैं जो बच्चों, युवकों अथवा प्रौढ़ों की निरौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं, निरौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं। लेकिन इन अभिकरणों के द्वारा जो शिक्षा चलती है उसका भी उद्देश्य, पाठ्यचर्या और शिक्षण विधियां सभी निश्चित होती हैं, लेकिन इनमें क्या होती है, थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी होती है। जैसे हमने दोस्तों नॉन फॉर्मल एजुकेशन के बारे में पढ़ा था, सेम वही कॉन्सेप्ट है। तो जैसे जन शिक्षा, प्रौढ़ शिक्षा, सतत शिक्षा की व्यवस्था इन अनौपचारिक अभिकरणों के द्वारा ही होती है, ठीक। तो जो बच्चे आपके औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते हैं और जो प्रौढ़ निरक्षर हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो उनकी शिक्षा की व्यवस्था करने में इनका काफी योगदान है, निरौपचारिक अभिकरण।
इसके बाद अनौपचारिक अभिकरण, वे सामाजिक समूह अथवा संगठन जिनका निर्माण सामाजिक संरचना के अंतर्गत स्वतः होता है, मतलब स्वतः होता है इनका दोस्तों निर्माण, और जिनके सामने औपचारिक और निरौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था का कोई उद्देश्य नहीं होता। मतलब यहाँ पर कोई औपचारिक शिक्षा और निरौपचारिक शिक्षा का कोई उद्देश्य नहीं है, कोई ऐसा एम्स नहीं है, बट इनका निर्माण सामाजिक संरचना के अंतर्गत स्वतः होता रहता है। Automatically they are formed, they are those social groups और organisation which are formed automatically within the social structure and for which the system of formal or non-formal education has no purpose, such as family, community and religious institution. ठीक, अब इसमें जो शिक्षा चलती है दोस्तों उसके उद्देश्य, पाठ्यक्रम, शिक्षण विधियां कुछ भी निश्चित नहीं होते हैं। तो ये तो दोस्तों हम वैसे भी औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा और निरौपचारिक शिक्षा में दोस्तों पढ़ चुके हैं, बस आपने उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों इनकी डेफिनेशन को समझना है। ठीक, अब दोस्तों हम बात करेंगे दूसरा एक और क्वालिफि-, क्लासिफिकेशन है, वो है शिक्षा के निष्क्रिय और सक्रिय अभिकरणों का, यानी कि active and passive agencies of education. सबसे पहले हम बात करेंगे एक्टिव एजेंसीज। तो सक्रिय अभिकरण में वे अभिकरण है जिसमें शिक्षक जो प्रभावित करता है और शिक्षक जो प्रभावित होता है एक दूसरे के प्रत्यक्ष संपर्क में आते हैं और एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, उनको हम बोलते हैं शिक्षा के सक्रिय अभिकरण। ठीक, तो जैसे कि विद्यालय, परिवार, समुदाय और अन्य सामाजिक केंद्र। तो ये अभिकरण क्या है, इसमें शिक्षक और शिक्षार्थी एक दूसरे के डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं और एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, इनको शिक्षा के सक्रिय अभिकरण बोला जाता है। इसके बाद अगला आएगा शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण, यानी कि पैसिव एजेंसीज। तो वे अभिकरण जिसमें केवल एक पक्ष सीखने वाला ही प्रभावित होता है, उसको हम शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण कहते हैं। जैसे कि पुस्तकालय, वाचनालय, है ना। तो अब पुस्तकालय और वाचनालय में हम क्या करते हैं, दूसरे के द्वारा लिखे हुए विचारों को पढ़ते हैं, उनको सीखते हैं। ठीक, तो जिसने वो चीज लिखी है उसका, उस पर बच्चों का कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, लेकिन बच्चों पर उसका जरूर प्रभाव पड़ेगा।
ओके, तो पुस्तकालय, वाचनालय, इसका अपना अलग महत्व है। यहाँ पर स्वाध्याय का आपको काफी मौका मिलता है, सेल्फ स्टडी आपकी अच्छी होती है, ठीक। तो ये दोस्तों आपका है शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण। अभी दोस्तों अब ब्राउन महोदय हैं, इनके द्वारा भी दोस्तों शिक्षा के अभिकरणों का वर्गीकरण किया गया है। बेसिकली दोस्तों ये शिक्षा के साधन हैं, इन्हीं का दोस्तों वर्गीकरण है। पहले हम दोस्तों शिक्षा के अभिकरणों के आधार पर इसको जानेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों इसको साधन के रूप में हम इसको वर्गीकृत करने का प्रयास करेंगे। तो इनके द्वारा दोस्तों चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। एक है औपचारिक, अनौपचारिक, व्यावसायिक और अव्यावसायिक, ठीक है। तो चार इनके द्वारा वर्गीकरण है। सबसे पहले औपचारिक अभिकरण वे मानते हैं कि भैया जिनका निर्माण कोई समाज बच्चों के ज्ञानवर्धन और व्यवहार को प्रभावित करने की दृष्टि से करता है। ये ब्राउन महोदय का दोस्तों वर्गीकरण है, ध्यान रखना है। तो ब्राउन महोदय के द्वारा चार शिक्षा के अभिकरण बताए गए हैं। इसमें हम पढ़ रहे हैं फॉर्मल एजेंसीज, तो जैसे इसमें विद्यालय, पुस्तकालय, वाचनालय, संग्रहालय, आर्ट गैलरी, धार्मिक संस्थाएं ये दोस्तों आती है। लेकिन बेसिकली दोस्तों ये क्या है, शिक्षा के साधन है। तो ये दोस्तों हम बाद में इसको हम SOURCES AND AGENCIES OF EDUCATION में ही डाल देंगे, ठीक। इसके बाद अनौपचारिक, इस वर्ग में वे अभिकरण आएंगे जिनका निर्माण कोई समाज बच्चों को प्रत्यक्ष रूप से शिक्षा देने के लिए नहीं करता, पर वे किसी ना किसी रूप में बच्चों को प्रभावित अवश्य करते हैं। ये बोलाएंगे इनफॉर्मल एजेंसी, जैसे कि परिवार है, खेल समूह, समाज और राज्य, ये सभी किसके अंतर्गत आएंगे, अनौपचारिक में। इसके बाद आएगा व्यावसायिक यानी कि कमर्शियल एजेंसी। इस वर्ग में वह साधन होंगे जिनका निर्माण व्यावसायिक दृष्टि से किया जाता है और वे हमारी शिक्षा के लिए भी प्रयोग किए जाते हैं, जैसे समाचार हैं, पत्र पत्रिकाएं हैं, टेलीविजन, नाट्यशाला, चलचित्र, थिएटर, ये सभी दोस्तों किसके अंतर्गत आते हैं, व्यावसायिक अभिकरण में आते हैं। इनका निर्माण व्यावसायिक दृष्टिकोण से किया गया, यानी कि कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से किया गया है। इसके बाद आएगा नॉन कमर्शियल। नॉन कमर्शियल में क्या होगा, जिनका निर्माण समाज सेवा के लिए किया गया है और ना ही इनका व्यावसायिक दृष्टि से निर्माण किया जाता है, ना ही इनका प्रयोग किसी व्यावसायिक कार्य के लिए किया जाता है, जैसे कि खेल संघ, समाज कल्याण केंद्र, प्रौढ़ शिक्षा केंद्र, युवक कल्याण संगठन, स्काउट संस्था आदि। तो ये आपके अव्यावसायिक अभिकरण के अंतर्गत आते हैं। तो ये तो थे दोस्तों हमारे शिक्षा के अभिकरण।
अब दोस्तों हम बात करेंगे शिक्षा के स्रोत के बारे में, यानी कि SOURCES AND AGENCIES OF EDUCATION। तो बेसिकली मैंने क्या बताया आपको कि दोस्तों कई विद्वान ये मानते हैं कि शिक्षा की एजेंसी और शिक्षा के जो स्रोत है इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है, लेकिन हम यहाँ पर दोस्तों इनके बीच में जो डिफरेंस है उसको हम यहाँ पर बताएंगे। और जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जनरली इसमें परिवार, समुदाय, धर्म, राज्य, स्कूल, पुस्तकालय, पुस्तक, टेलीविजन, ये सभी दोस्तों इसमें आते हैं, रेडियो, सिनेमा, इन सभी को दोस्तों इसमें सम्मिलित किया जाता है। ठीक, तो पहले आप समझ लीजिए ये है शिक्षा के स्रोत। ठीक, इसके बाद इसको भी चार भागों में वर्गीकरण किया गया है और ये दोस्तों किसके द्वारा किया गया है, ये ब्राउन महोदय के द्वारा किया गया है। उसी को दोस्तों हम समझेंगे औपचारिक, अनौपचारिक, व्यावसायिक और अव्यावसायिक। तो देखिए औपचारिक बेसिकली क्या है दोस्तों, स्रोत है। ठीक, तो औपचारिक स्रोत के अंतर्गत कौन आते हैं दोस्तों, स्कूल, धार्मिक संस्थाएं, संग्रहालय, संग्रहालय, पुस्तकालय, आर्ट गैलरीज, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। वह औपचारिक इसलिए है स्कूल वाला कि यहाँ पर बच्चों को नियमित रूप से शिक्षकों के द्वारा शिक्षा दी जाती है। अब धार्मिक संस्थान है, यहाँ पर बच्चे हैं, इनके चरित्र विकास और ज्ञानार्जन की इनको शिक्षा दी जाती है। इसके अलावा ये वैचित्र, ये विचित्र होगा दोस्तों, विचित्र संग्रहालय है। यहाँ पर बालक को विभिन्न प्रकार की वस्तुओं, जीव जंतुओं का या ऐतिहासिक जो चीजें हैं उनका ज्ञान करवाया जाता है ताकि उनका ज्ञानात्मक, भावात्मक, सामाजिक विकास हो सके। पुस्तकालय में बालक क्या करता है, विभिन्न प्रकार की पुस्तकें, समाचार पत्र, पत्र पत्रिकाओं का अध्ययन करता है जिससे कि उसका बौद्धिक विकास हो सके। ऐसी आर्ट गैलरी में वो कलात्मक चित्रों को देखता है तो उसमें, उसमें साहित्य और कला के प्रति उसमें इंटरेस्ट उसको उत्पन्न होता है। ठीक, ये सब चीजें हैं। इसके अलावा अनौपचारिक स्रोत हैं। अनौपचारिक स्रोत के उदाहरण क्या क्या हैं, परिवार, खेल, समूह, समाज अथवा राज्य, ये अनौपचारिक है। ठीक, तो ये आपकी क्या है, अनौपचारिक है, अनौपचारिक स्रोत है। तो यहाँ पर जैसे परिवार है तो परिवार से भी आपको क्या मिलती है, शिक्षा मिलती है। संस्कृति, सभ्यता के बारे में आपको शिक्षा मिलती है। ठीक है ना। तो कई सारी चीजें बचपन में आप 5 वर्ष तक की उम्र तक आप परिवार में रह के ही दोस्तों आप सीखते हैं। फिर आप दोस्तों स्कूल में जाते हैं, फिर आप बड़े होते हैं, समाज के संपर्क में आते हैं। ठीक, तो यहाँ पर ऐसी खेल के मैदान हैं, समाज, राज्य, ये दोस्तों यहाँ पर आपके अनौपचारिक शिक्षा के स्रोत हैं।
इसके बाद अगला आता है व्यावसायिक स्रोत। व्यावसायिक स्रोत के अंतर्गत कौन-कौन आएंगे दोस्तों, जैसे रेडियो है, टेलीविजन है, चलचित्र है, नृत्य गृह, नाट्यशाला, प्रेस आदि। अब इसका बेसिकली क्या है रीजन, क्योंकि ये आपके क्या है, इसका यूज किस के लिए किया गया है, किसी न किसी व्यवसाय के दृष्टिकोण से इन स्रोतों का यूज किया जाता है। ठीक, तो ये भी क्या आपके क्या है, शिक्षा के स्रोत हैं, जैसे रेडियो, टेलीविजन, चलचित्र, नृत्य गृह, नाट्यशाला। बेसिकली दोस्तों जो एजेंसी था बस उसको स्रोत में कन्वर्ट कर दिया है, और इसमें अभी तक इसको एजेंसी समझा रहा था जा रहा था, लेकिन ये एजेंसीज नहीं है क्या दोस्तों, आपके व्यावसायिक स्रोत हैं, इसका निर्माण करने वाले एजेंसीज हैं। ठीक, ये स्रोत हैं। इसके बाद अव्यावसायिक स्रोत हैं, तो इसमें फिर अगेन दोस्तों क्या आएंगे, जिनका निर्माण क्या है, समाज की भलाई के लिए किया गया है, इनका संबंध किसी भी व्यवसाय से नहीं होता है। तो इसमें जैसे आपके खेल संघ हैं, समाज कल्याण केंद्र, नाटकीय संघ, युवक कल्याण संघ, ठीक है, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आएंगे, स्काउट। ठीक, तो ये थे दोस्तों आपके शिक्षा के अभिकरण एवं साधन, यानी कि sources of education and agencies of education. I hope कि दोस्तों ये आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and good bye.